Hello, welcome to my channel bigguide. मेरे इस चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और क्लास इससे पहले वीडियोस में मैं आपके लोगों के लिए जो है हिंदी पैडागोजी के दो टॉपिक लेके आई थी और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए थे। और आज जो है मैं आप लोगों के लिए Science की सीरीज़ स्टार्ट करने जा रही हूँ, जो कि आपके पेपर टू के लिए इम्पोर्टेंट है। तो मैंने जो यहाँ रेफरेंस लिया है वो NCERT का लिया है, क्योंकि जो भी कुछ कंटेंट एग्जाम्पल पॉइंट्स पूछे जाते हैं ना किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम में, वो सभी जो है इसी पे पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखिए Science के पेपर टू के लिए मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ आज का वीडियो। ठीक है, आपका जो ये कंटेंट मैं यहाँ लाई हूँ वो NCERT का जो है एक समरी है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इंक्लूड किए हैं यहाँ पे मैंने, जो आपके सी टेट हो, एस टेट हो, डी एस एस बी हो, के वी एस, किसी भी टाइप की जो टीचिंग एग्ज़ाम है, अदर एग्ज़ाम है जहाँ पे Science पूछी जाती है, उसके लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। तो मेरी वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि हर पॉइंट एग्जाम्पल आपको अच्छे से समझ में आ, आ जाए, क्योंकि यही example as it is exam में पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो हमेशा के लिए की तरह अगर अब मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और हाँ बेल आइकन तो दबाना मत भूलिएगा ताकि जो आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। मैं जो है आपको जो class 6 से स्टार्ट करने जा रही हूँ, क्योंकि जो पेपर टू है उसमें जो है सिक्स से एट तक का तो मेनली आता है। ठीक है, तो मैं आज सिक्स का चैप्टर वन और टू स्टार्ट करने जा रही हूँ, क्योंकि वन और टू जो है छोटे छोटे टॉपिक हैं, तो मैंने सोचा कि इसे कंबाइंड ही ले लूँ। तो देखिए कंटेंट देख लीजिए आप क्या क्या है। पहला चैप्टर है food where does it comes from, और सेकंड है components of food. ये दो टॉपिक मैं यहाँ कवर करूँगी कि फूड कहाँ से हमें मिलते हैं और फूड के क्या क्या components हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला पॉइंट है फूड वैरायटी। हम सबको पता है कि हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फूड वैरायटीज़ अवेलेबल हैं। और what is our food source? Food source हमारे दो ही हैं, जो प्राइमरी सोर्स है वो प्लांट है और जो सेकेंडरी है वो एनिमल है। अलग अलग वैरायटी के फूड हमारे पास अवेलेबल हैं, क्योंकि जो हमारा इंडिया है वो फुल ऑफ वेरिएशन है, तो अलग अलग स्टेट में, अलग अलग कल्चर में अलग अलग टाइप के फूड मिलेंगे, तो इसी वेरिएशन को हम बोलते हैं वैरायटी। ठीक है, तो चलिए आगे के पॉइंट पे चलते हैं। इंग्रेडिएंट्स, तो things which are required to prepare any food is called ingredients. For example rice, NCERT का एग्जांपल है राइस का। देखिए राइस को बनाने के लिए हमें किन चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, पहला है आपका राइस और दूसरा है आपका वाटर।
तो देखिए NCERT के जो एग्जांपल है चावल का, इसको मैंने इसलिए हाईलाइट कर रही हूँ कि कई बार एज it is पूछ लेते हैं कि NCERT में कौन सा एग्जांपल दिया हुआ है, इस तरीके की चीज़ें। तो मैं आपको ये बोल रही थी कि एक चावल को बनाने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक है आपका रॉ राइस और दूसरा है आपका वाटर। तो ये रॉ राइस और वाटर, ये दोनों ही चीज़ें क्या होंगी, इंग्रेडिएंट्स होंगी, ठीक है। तो फूड, किसी फूड को बनाने के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो चीज़ें इंग्रेडिएंट्स होती हैं। तो डेफिनेशन पूछ सकते हैं कि इंग्रेडिएंट्स क्या है, ठीक है। तो इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं उनके अंदर जो है कुछ components होते हैं, कुछ components जो इन इंग्रेडिएंट्स में अवेलेबल होते हैं। तो ये जो कंपोनेंट हैं इन्हें हम न्यूट्रिशन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो है फुल फूड को full of protein, vitamin, nutrition से भरपूर बनाते हैं। तो जो इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें जो components होते हैं उन्हें हम न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, ठीक है क्लास। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोर्सेज ऑफ food क्या है? देखिए हमारे पास फूड के जो हैं वो दो ही सोर्स हैं, जिसमें सबसे मेन सोर्स है वो है आपका प्लांट, ठीक है। प्लांट ही वो सोर्स है जो बाकी सभी ऑर्गेनिज्म को, लिविंग ऑर्गेनिज्म को फूड प्रोवाइड करता है। प्लांट ही एनिमल को फूड प्रोवाइड करते हैं, तभी तो फिर वो एनिमल्स हमारे सेकेंडरी फूड के सोर्स बनते हैं, ठीक है। तो देखिए प्लांट में कुछ पार्ट्स होते हैं जिनको हम खाते हैं। तो देखिए प्लांट के पार्ट कौन-कौन से हैं। पहला है आपका देखो प्राइमरी, जिसमें रूट होता है, और सेकेंडरी रूट होता है जिसको हम रूट सिस्टम बोलते हैं। देखो जो मेन लाइन है वो होता है प्राइमरी, और जो उसकी साइड में निकले होते हैं वो सेकेंडरी रूट होता है। फिर आपका देखिए ऊपर जाएंगे, ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो वो आपका स्टेम हो जाएगा, ये आपका जो है स्टेम हो गया ये, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लीव्स हैं, और ये जो लीव और स्टेम जो आपस में कनेक्टेड होते हैं उसको हम नोड्स बोलते हैं, ठीक है। और जो है जो छोटे छोटे क्या है ये फ्लावर हैं जो भी पूरी तरीके से खिले नहीं हैं, फ्रूट्स में कन्वर्ट नहीं हुए, फ्लावर में कन्वर्ट नहीं हुए हैं, उन्हें बर्ड कहते हैं, ठीक है। ये आपका फ्रूट है, ये आपका फ्लावर है, ये पूरा जो हमारा शूट सिस्टम हो गया, ये रूट सिस्टम और ये शूट सिस्टम हो गया, ठीक है। तो देखिए अलग-अलग पार्ट्स में अलग-अलग चीज़ें उगती हैं, यानी कि कहने का मतलब ये है कि किसी के प्लांट में हम किसी के फ्रूट पार्ट को खाते हैं, किसी के स्टेम पार्ट को, किसी के लीफ, किसी के फ्लावर पार्ट को। तो देखिए कैसे जो रूट है, हम कौन सी सब्जियों को एज अ रूट खाते हैं, वो है कैरेट, रेडिश, ठीक है। आपका जो भी जड़ों में जो सब्जियां निकलती हैं, जो प्लांट के जड़ों में, वो रूट है, ठीक है। वो आपका मेनली जैसे कैरेट हो गया, टर्निप हो गया आपका, पोटैटो, फिर आपका क्या बोलते हैं उसको, रेडिश हो गया। उसके बाद स्टेम, किसी किसी पौधे का हम स्टेम खाते हैं, जैसे कि पोटैटो। पोटैटो जो है वो स्टेम के पार्ट में लगा होता है, एक्चुअली वो स्टेम ही होता है जो ग्रो करके पोटैटो में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। फिर बहुत से फ्रूट्स ऐसे हैं, एप्पल, मैंगो, जो एक्चुअली में क्या होते हैं, फ्रूट, प्लांट के फ्रूट पार्ट होते हैं जिन्हें हम खाते हैं। फिर जो है किसी किसी फ्लावर का जो है प्लांट का है हम सीड खाते हैं, वो सीड क्या है, मस्टर्ड हो गया आपका, आपका फिर जो है लेटिन्स हो गया, उसके उसके अलावा जो है और बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जिसको हम एज अ सीड खाते हैं, ठीक है। जैसे कि चॉकलेट आपका ये कोका हो गया। उसके बाद देखिए लीव्स, बहुत से प्लांट का हम लीव्स भी खाते हैं। लीव्स कैसे खाते हैं, लीव्स का एग्जाम्पल क्या है, जितने भी ये आपकी ग्रीन सब्जियां हैं, जैसे कि आपके स्पिनच हो गया, आपके भी अदर अदर जितने भी पत्ते वाले साग वगैरह जो होते हैं वो सब क्या है, लीव का पार्ट है, ठीक है। तो हम अलग-अलग पार्ट को खाते हैं प्लांट के, क्योंकि वो अलग-अलग पार्ट जो है अलग-अलग टाइप की सीरियल्स में, वेजिटेबल और फ्रूट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। सेकेंडरी जो हमारा फूड सोर्स है वो है एनिमल। सेकेंडरी क्यों बोला गया है, क्योंकि प्लांट है तभी ये एनिमल हैं और तभी इन एनिमल से हमें फूड मिलता है। इसके एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, एग हो गया, मीट हो गया, मिल्क हो गया, फिश हो गया। ये सब चीज़ें जो हैं हमें क्या है, एनिमल से मिलते हैं। तो एनिमल जो है हमारे सेकेंडरी सोर्स ऑफ फूड हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए एग है आपका, दूध है, चिकन है, मटन है, ये सब एग्जाम्पल हैं आपके सेकेंडरी फूड सोर्स के, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। components की बात मैं कर रही थी, यहाँ से हमारा सेकंड चैप्टर स्टार्ट हो जाता है। Components of food में देखिए क्या क्या है, मेनली फाइव components होते हैं। पहला है हमारा कार्बोहाइड्रेट्स, दूसरा है फैट, तीसरा प्रोटीन, चौथा विटामिन और पांचवा मिनरल। इसके अलावा एक और है जो है वाटर, ठीक है। वाटर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बट मेनली जो components में है, फूड के components में ये चीज़ें आती हैं, वाटर अलग कंपोनेंट हो गया, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं वो क्या कहते हैं, हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट दोनों ही हैं जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। तो एनर्जी जो है हमारे डेली के वर्क में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। हमारे बॉडी का जो इंटरनल वर्किंग होता है उन सब में एनर्जी की ज़रूरत होती है, वो एनर्जी हमें कार्बोहाइड्रेट्स और फैट से ही मिलता है। कार्बोहाइड्रेट्स आपको रोटी से, चावलों से मिलता है और फैट आपको घी, बटर, मक्खन सब चीज़ों से मिलेगा। जो फैट वाले एनर्जी है वो हमारे लिए कम हेल्पफुल होती है, लेकिन ये एनर्जी बहुत इंस्टेंट देती है, तुरंत ही एनर्जी। बट कार्बोहाइड्रेट जो है, जो एनर्जी तो हमें धीरे धीरे देगा, पर जो एनर्जी है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है बॉडी के लिए, ठीक है।
प्रोटीन हमें दालों से मिलता है, अंडों में है, चिकन में मिल जाता है। और अब प्रोटीन का काम क्या है वो देखिए, ये हमारा ग्रोथ करते हैं, हमारी बॉडी में जो इंटरनल जो है ऑर्गन्स में, सेल्स में, टिश्यूज़ में जो किसी तरीके का कोई डैमेज होता है तो उसका रिपेयरिंग प्रोटीन करता है, ठीक है। उसके बाद विटामिन जो है, देखिए विटामिन की जो है हमारे बॉडी में बहुत ज़्यादा कम रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, इसकी स्मॉल अमाउंट की ही हमें ज़रूरत होती है। और ये जो है हमें क्या करते हैं, डिजीज़ से बचाते हैं, बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं इन्फेक्शन वगैरह से। और इसका जो सोर्स है वो सोर्स है ग्रीन वेजिटेबल, फ्रूट्स, ठीक है। और इसके जो है सप्लीमेंट्स भी आते हैं, दवाइयाँ भी आती हैं, गोलियों के फॉर्म में भी हम विटामिन्स लेते हैं, पिल्स के फॉर्म में, ठीक है। और मिनरल्स क्या है, देखिए मिनरल्स भी हमें ग्रीन वेजिटेबल और फ्रूट से मिलते हैं। तो इसका काम क्या है, ये हमारे बॉडी को बढ़ने में मदद करता है, बॉडी को मेंटेन करके रखता है, ठीक है, बॉडी के सिस्टम की फंक्शनिंग को अच्छा रखता है, ठीक है। तो ये इनके जो है वर्क हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कुछ विटामिन रिच फूड। देखिए विटामिन जो अलग अलग टाइप्स के होते हैं, vitamin A, vitamin B, C, D, E, K, अलग अलग टाइप के विटामिन होते हैं, इनका अलग अलग वर्क है हमारे बॉडी में। तो वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि विटामिन कौन से विटामिन का क्या वर्क है, उसकी कमी से हमें क्या चीज़ें होती हैं। फिलहाल आप ये देख लीजिए कि विटामिन ए जो है हमें जो है फिशेस से मिलती हैं, फ्रूट से, वेजिटेबल्स से मिलती हैं, ठीक है। विटामिन में भी बी में भी फिर अलग अलग टाइप्स हैं, B one, B two, B seven. तो देखिए हमें चिकन ब्रेड वगैरह से मिल रहा है, वेजिटेबल से मिल रहा है, ठीक है। विटामिन सी देखिए यहाँ पे विटामिन सी जो है हमें जो है सिट्रस फूड से मिलता है, खट्टी चीज़ों से मिलता है। लेमन हो गया आपका, ऑरेंज हो गया, मैंगो हो गया, ठीक है, इन चीज़ों से मिलता है हमें। विटामिन डी फिर देखिए विटामिन डी जो है वो हमारे बोन्स के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है, ये जो है हमें कैल्शियम प्रोवाइड करता है विटामिन डी। और इसका जो सबसे मेन सोर्स है वो है हमारा सन। सन जो है हमें विटामिन डी का सबसे इम्पोर्टेंट मेन सोर्स है, ठीक है, इस अर्थ पे। उसके बाद आपके जो है विटामिन ई है, विटामिन ई देखिए हमें ऑयल्स में, ग्रीन वेजिटेबल्स में मिलती हैं। फिर विटामिन के है, फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में मिलते हैं। तो ये सारे जो हैं हमारे जो हैं विटामिन प्रोवाइडिंग फूड्स हैं, विटामिन रिच फूड्स हैं, ठीक है। अब देखिए विटामिन ए जो है उसका अगर हमारे बॉडी में अमाउंट कम हो जाए तो हमें क्या होता है, लॉस ऑफ विज़न होता है, यानी कि हमें आँखों संबंधी बीमारियाँ हो सकती हैं। हमें जो है कम दिखाई देता है, अंधेरे में देखने में दिक्कत होती है, हमें पूरी तरीके से अच्छे से क्लियर देखने में दिक्कत होता है। तो विटामिन ए के लिए हमें फ्रूट्स जो है, वेजिटेबल्स जो हैं, इनका यूज़ करना चाहिए। फिर आपकी बारी है विटामिन बी। विटामिन बी की कमी से क्या होता है, वेरी वेरी होता होता है, एक बीमारी का नाम है, डेफिशिएंसी का नाम है। उसमें क्या हो जाता है कि जो मांसपेशियां हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं और जो है बहुत कम एनर्जी महसूस होती है काम करते वक्त, ठीक है, बॉडी में। तो विटामिन के लिए मैंने आपको बताया चिकन है, एग, मिल्क, फ्रूट वगैरह होता है। विटामिन सी से की कमी से स्कर्वी हो जाता है, अगर बॉडी में विटामिन सी की कमी है तो। ये मेनली जो है आपके दांतों से और बोन्स से, दांतों से संबंधित प्रॉब्लम्स को देखता है। जैसे कि अगर इसकी कमी है तो हमारे मसूड़ों से ब्लड आने लगेगा, हमारे दांत ख़राब हो जाएंगे, हमारे जो ब्लड है जो किसी चोट वगैरह से कभी होता है तो उसको ठीक होने में लॉन्ग टाइम लग जाता है, ठीक है। फिर है आपका विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है। मैंने आपको बताया विटामिन डी का है जो मेन मेन कंपोनेंट वो है कैल्शियम, ये हमें कैल्शियम प्रोवाइड करता है। तो अगर इसकी कमी हो जाए बॉडी में तो हड्डियों से संबंधित सारे प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जैसे कि आपके जो बोन्स हैं वो बैंड होने लगेंगे, वो जल्दी टूटने लग जाते हैं, ठीक है। कैल्शियम के दांत और हड्डी मेनली इनके लिए ही होता है, ये अलग से पॉइंट दिखा रखा है, अदरवाइज़ ये दोनों चीज़ सेम होती हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आयोडीन और गोइटर, इन्होंने आयोडीन और आय उसका आयरन दो चीज़ों को और मेंशन किया हुआ है, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं। आयोडीन की कमी से बॉडी में जो है हमारे गोइटर एक गले में होने वाली बीमारी है जो हो जाता है, इससे हमारा गला फूल जाता है, जिसका असर हमारे मेंटल बच्चों में स्पेशली देखा जाता है, बच्चों की जो है माइंड पे जो है फ़र्क पड़ता है इससे, उसकी जो है मेंटल स्टेटस जो है सही नहीं रहता, वो वीक होता है, ठीक है। फिर है आयरन, अगर बॉडी में आयरन की कमी है तो आपको अनीमिया हो जाएगा, यानी कि खून की कमी, कमज़ोरी। तो ये कुछ जो है चीज़ें दे रखी हैं आपको, जो आपको एग्जाम में एज इट इज़ पूछ लेते हैं कई बार कि विटामिन ई की कमी से कौन सा हमें डिजीज़ हो सकता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे विटामिन, मैंने यहाँ पे आपको पिक्चर प्रोवाइड की है। कार्बोहाइड्रेट्स जो है हमें पल्सेस से, सीरियल से, फ्रूट वगैरह से मिलता है, कुछ फ्रूट्स में भी होते हैं। फैट जो हेल्दी फैट, अच्छे फैट। अब बुरे फैट कौन से हैं, हम बहुत ज़्यादा बटर खा रहे हैं, घी का यूज़ कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमें नुकसान करता है। बट हेल्दी में जैसे कि आपके जितने भी ड्राई फ्रूट्स हो गए, चिकन हो गया, एग हो गया, तो ये हेल्दी फैट्स हैं जो इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करते हैं और सेफ भी हैं। उसके बाद प्रोटीन, प्रोटीन तो है मैंने बताया था आपको, मिल्क हो गया, एग हो गया, पल्सेस हो गए आपकी। पल्सेस में तो में तो बहुत ज़्यादा ही इसमें क्या होता है, प्रोटीन होता है, दालें बहुत ज़्यादा, ठीक है। विटामिन और मिनरल्स के जो मेन सोर्स हैं वो आपके फ्रूट्स और वेजिटेबल्स ही हैं, ठीक है। तो ये कुछ मैं आपके सामने व्यू लाई थी ताकि आप अच्छे से समझ सकें। तो अब देखिए बैलेंस डाइट, वो diet which are full of nutrients, Jin Jin nutrients की हमें ज़रूरत होती है हमारी बॉडी को, उससे जो भरपूर खाना होता है, मतलब सिर्फ न्यूट्रिएंट्स होना ही ओके नहीं है ना, उसकी राइट क्वांटिटी होनी चाहिए। हम फूड तो ले रहे हैं हेल्दी, बट उसका न्यूट्रिशन का अमाउंट अगर अच्छा नहीं है, कम है, तो क्या फ़ायदा। इसीलिए बैलेंस डाइट वो डाइट है जिसमें न्यूट्रिशन सारे हों और सही अमाउंट में हो, ठीक है। उसके साथ साथ कुछ रफेज और वाटर, मैंने अभी बताया रफेज क्या होता है आपका, फाइबर्स होते हैं। फाइबर्स जो है एक्चुअली में इनका वैसे फंक्शन बॉडी में इनका कोई रोल नहीं है, इनका मेन काम होता है हमारी बॉडी को क्लीन रखना, बॉडी बाउल्स को क्लीन रखना और किसी तरीके के टॉक्सिन्स को ना जमा होने देना। तो ये हमें मेनली सैलड वगैरह से मिलते हैं। रेशेज जो होते हैं, रेशे वाले जो फल होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, वेजिटेबल्स होते हैं, उनसे हमें मिलते हैं, ठीक है, जिन्हें रफेज बोलते हैं, इन्हें फाइबर्स भी कहा जाता है। पानी, पानी तो हमारे जीवन का आधार है। अगर हम पानी सही अमाउंट में पियेंगे तो सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं उसके जो जितने भी कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, प्रोटीन वगैरह हैं, ये वाटर ही एब्जॉर्ब करते हैं और उसको फिर ब्लड में मिक्स करके हमारी बॉडी तक पहुंचाते हैं। और साथ-साथ जो भी वेस्ट टॉक्सिक मटेरियल हमारी बॉडी के होते हैं, ये भी इस पानी के थ्रू यूरिन की फॉर्म में हमारी बॉडी से निकलते हैं। तो वाटर का तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। तो चलिए डेफिशिएंसीज डिजीज़, डेफिशिएंसी क्या है कि किसी एक एक से ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स की हमारी बॉडी में लंबे टाइम तक कमी हो जाए ना, तो हमें कुछ डिसऑर्डर्स हो जाते हैं जिसको हम डेफिशिएंसी डिजीज़ कहते हैं। मैंने आपको बताया भी है अभी, विटामिन ए की कमी से जैसे हो जाता है ब्लाइंडनेस हो जाती है, विटामिन बी की कमी से वेरी वेरी हो जाता है, मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं, विटामिन डी की कमी से हड्डियां कमज़ोर, दांतों की प्रॉब्लम हो जाती है, स्किन प्रॉब्लम, विटामिन ई की कमी से स्किन प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। विटामिन के की कमी से जो है हमारे बॉडी में जो क्लोटिंग नहीं होती, ब्लड अगर हमें चोट लगे तो हमारा ब्लड जो है जल्दी से रुकता नहीं है। तो इस तरीके की लंबे टाइम की जो है बीमारियां हमें हो जाती हैं, ठीक है। तो ये था डेफिशिएंसी डिजीज़। अब एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए जो एनिमल्स हैं, जो ऑर्गेनिज्म हैं, वो कितने टाइप्स के होते हैं। एक्चुअली में वो मेनली जो है फोर टाइप्स के होते हैं। पहला है हार्बीवोरस, दूसरा है कार्निवोरस, तीसरा ओमनीवोरस, चौथा कंज्यूमर। देखिए हार्बीवोरस में वो सभी एनिमल्स आते हैं जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं, जैसे कि आपका रैबिट हो गया, स्क्वेरल हो गया, काउ, गॉट, ऐसे सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं। फिर है आपका कार्निवोरस। कार्निवोरस वो हैं जो सिर्फ और सिर्फ फ्लैश पे, अदर एनिमल्स पे डिपेंड रहते हैं, जैसे कि आपका कैट हो गया, टाइगर हो गया, लॉयन हो गया, ये सब जो है सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंडेंट होते हैं, दूसरे एनिमल के फ्लैश पे, ठीक है। फिर है ओमनी। ओमनी वो होते हैं कि जो हार्बी और कार-, कार्निवोरस दोनों के ही क्या होते हैं, कॉम्बिनेशन होते हैं, यानी कि प्लांट और एनिमल दोनों से ही इन्हें फूड मिलता है। अब वो हैं आपके बर्ड्स हो गए, आपके जो कैट एग्जाम्पल हो गया। कैट एग्जाम्पल कैसे हो गया, देखिए ये जो है, अ, एनिमल्स को भी खाती है और हमारी तरह जो है ये हरी सब्जियाँ फूड वगैरह भी खाते हैं। ह्यूमन बीइंग सबसे बड़ा ऑमनीवोरस है क्योंकि वो क्या है, वेजिटेरियन भी होता है और नॉन वेजिटेरियन भी होता है एट द सेम टाइम। वो दोनों चीज़ें भी खा सकता है, या तो सिर्फ वेजिटेरियन होगा या दोनों ही चीज़ें हो सकती हैं। फिर है आपका कंज्यूमर। कंज्यूमर वो होते हैं जो क्या करते हैं, other plants, other living organism पे रहते हैं और उनसे अपना जो है फूड लेते हैं, ठीक है। अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म पे रह सकते हैं या प्लांट, जैसे कि इंसेक्ट्स वगैरह, जितने भी कीड़े मकोड़े होते हैं ना, ये दूसरे एनिमल की बॉडी पे रह के या प्लांट वगैरह पे रह के उनसे अपना प्रोटीन लेते हैं, अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, अपना फूड लेते हैं। तो ये चार टाइप्स के एनिमल्स हैं हमारे अर्थ पे, ठीक है। आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में साइंस के, अ, class 6 के अगले न्यू चैप्टर के साथ। तब तक के लिए वेरी वेरी थैंक यू।